दिली की मुख्यमंतरी आतिशी ने द्वारका सेक्टर 19 में एक नए सरकरी स्कूल की अधारशला रखी। इस मौक्या पर उन्होंने मंच से उपस्थित, अध्यापकों, विध्यार्तियों और अभिभावकों को संबोधित किया। और इस नए स्कूल की विशेष्टाओं को विस्तार से बताया। संबोधित किया। और कहा कि द्वारका में बनने वाला ये नया सरकारी स्कूल, दिली के सभी प्रावट स्कूलों से बहतर सुविधाओं से लैस होगा। इस स्कूल में कुल 104 कमरे, लैब्रेरी और एक एमफिथेटर होगा। इसके साथ ही आदुनिक स्पोर्ट सोविधाएं भी होगी जिन में बेडमिंटन और बास्केट बॉल को उट शामिल है। इस स्कूल में एक सचार कमरे होंगे, तीन लैब्रेरी होगी, एक लाइब्रेरी होगी, एक्टिविटी रूम होगा। और आप मॉडल में देखिएगा कि इस स्कूल बिल्डिंग में बहुत युनीच चीज है, एक एमफिथेटर होगा। एमफिथेटर एक ऐसी चीज है, जो शायद दिल्ली के बड़े बड़े प्राइविट स्कूल में भी नहीं होता, बच्चों की आर्ट और कल्चर की परफॉर्मेंस के लिए, बच्चों के लिए यहाँ पे एक साड़े साथ सा सीटर एमफिथेटर बनाया जा रहा है। इस स्कूल में करीब 2-6,000 बच्चों के पढ़ने की शमता होगी। मौकी मंतरी आतिशी ने ये भी बताया कि अब दिली सरकार ने शिक्षिकों को प्राइश के लिए विदेश भेजने का प्रबंद भी किया है। उन्होंने कहा कि पिछले कुछ सालों में 4,000,000 से अधिक बच्चों ने प्राइवेट स्कूल छोड़कर सरकारी स्कूल में दाखिला लिया है। ये बदलाव दिली सरकार की शिक्षनीती का प्रेणाम है। मोख्यमंत्री आतिश ने कहा कि अब समय आ गया है कि हम शिक्षा के अधार पर वोट करें और ऐसे निताओं का चुनाव करें जो बच्चों की भविश्य के लिए कारे कर रहे हैं। उस पाँच फुट पाँच इंच के आम आदमी अर्विन केजरीवाल ने कहा कि चाहे कोई बच्चा गरीब परिवार में पैदा हो चाहे कोई बच्चा अमीर परिवार में पैदा हो दिली के हर बच्चे को अच्छे से अच्छी शिक्षा मिलेगी अच्छे से अच्छे आगे बढ़ने का मौका मिलेगा यह कहा अर्विन के जिवार जी और यह सिर्फ कहा नहीं एक के बाद है कि सपने को पूरा करने के लिए कदम भी उठाए 2015 में दिली इस देश का पहला राज्य बना जिसने अपना शिक्षा का बज़ेट दुगना किया और अपने सरकार का एक चौथाई बज़ेट 25 पसेंट बज़ेट शिक्षा पे लगाया एजुकेशन पे लगाया आज तक कोई सरकार इतना पैसा शिक्षा पे नहीं लगाती बेराल दली की मुख्यमंतरी आतिशी ने द्वारका सेक्टर उन्नेस को एक नई सरकारी स्कूल की सवगात दी है सयोगी मुकेश के साथ दली से विश्वाल सेंग की रिपोर्ट टोटल टीवी